सोलन जिला परिशद में बैठक का आयोजन किया गया ADC सोलन जफर इकबाल ने बैठक की अध्यक्षता की और जिला परिशद अध्यक्ष रमेश थाकुर विशेश रूप से उपस्थित रहे ग्रामीन क्षेत्रों में आ रही दिक्कत परिशानियों और मांगों को लेकर जिला बेहद हलके में ले रहे है लापरवा अधिकारियों की वजह से रामीन क्षेत्रों का विकास नहीं हो पा रहा है जिसका खामियाजा प्रदेश सरकार को चुनावों में भुगतना पर रहा है अर्की का उप चुनाव उसका ताजा उधारन है यही वजह है कि ADC सोलन जफर इ देते हुए कहा कि कुछ अधिकारियों को जो जिम्मेवारी पिछली बार दी गई थी वह अभी तक उनके द्वारा पूरी नहीं की गई है उन्हें एक बार फिर से यहकार्य तेजी से करने के आदेश दिये गए हैं उन्होंने कहा कि कुछ अधिकारी बिना बताए बैठक से अनुपस्तित पाए गए है। उन्हें कारण बताओं नोटिस जारी किया जा रहा है। किया जाए बाकी भी इसके अलावा भी कहीं कहीं जगाओं पर कैसे इंफर्स्ट्रक्चर इंप्रूव किया जाए रोड्स के इस्यूज आए हैं और उनको बोल दिया गया है कि हर एक एक्सियन वह इंशूर करेंगे कि आप वहां से वह रिव्यू लें कि जो है वह ग्रॉंड जगों पर नहीं हुआ है उसका कड़ा संग्यान लिया गया है और उनकी जॉब देए वो फिक्स की गई कल यह वह आज ही उनको बेज दिया जाएगा कि क्यों थे क्यों नहीं थे कहीं सीनिर आफिसर्स हैं जिनके आज वीसी है वो उन्होंने बता के गए हैं जो नहीं थे औ जेला परिशद का जो आपकोर्स क्वार्टरली मीटिंग होती है जहां पे वो अपना बताएंगे और यहां पे जवाब देखा होगा कि जो जो भी जहां काम नहीं हुए है उनका प्रॉपर जवाब लिया गया उनका उनको जहां उन्होंने अब पुरा अश्वस्त कराया है उ जिला परिशद अध्यक्ष रमेश थाकुर ने कहा कि कुछ अधिकारी जिला परिशद की बैठकों में नहीं आ रहे है उन्होंने रोज प्रकट करते की यह अधिकारी पिछली बार भी बैठकों में नहीं आये थे उनका यह रवया जिला सोलन के ग्रामीन क्षेत्रों के वि लेहोने पर जिला परिशत पहले से और बहतर कार्या कर पाएगा और यह कदम ग्रामीन प्षेत्रों के विकास में एक मील का पत्थर साबित होगा। पिछली मीटिंग में पिछली मीटिंग में आज की मीटिंग में एक अपनी आज़िस्ट करें क्योंकि जिला परुषद और अधिकारियों का ताल्मिल आप से बहुत जोड़ी हैं। कि एक पर दाकुर जी का इसमें दन्यबाद करने चाहूंगा कि इते डीर्डीए को पंचैती राज चाहिए तो इससे हमारे जो पंचैती राज जी इसमें काफी ताकत नहीं लेगी क्योंकि जो ग्रास रोट पे हमें पता है इस बात का कि वहां किस चीज की जरूरत हैं रोड क की रास्तों की टैंक्स की या किसी की जुरूरत है तो मुझे लगता है कि यदि जिला पर से मर जोता तो इसमें हमें बहुत ही ज्यादा काम करने में असानी रहेगी